स्वागत है बच्चों आपका Self Study के यूट्यूब चैनल पर। और आज हम एक करंट टॉपिक है कि Barbados जो दुनिया का सबसे नया गणराज्य बना है। अब नया गणराज्य का क्या मतलब है, ये गणराज्य यानी republic क्या होते हैं, क्या पहले गुलाम था अब कुछ नया बन गया है, तो इन सब के बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। ओके, न्यूज़ है, न्यूज़ में करंट टॉपिक के साथ आपको यहाँ पर एक आपको कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्किज्म और साथ ही साथ ये जो आपने राष्ट्रमंडल हमारे जो बुक्स में हम पढ़ते आए हैं कि राष्ट्रमंडल देश यानी कॉमनवेल्थ कंट्री क्या होते हैं या कॉमनवेल्थ रियलम क्या होते हैं, तो इनके बारे में आप जानने वाले हैं। तो जैसा कि एक न्यूज़ है, न्यूज़ में बताया गया है कि यहाँ पर जो Barbados है वहाँ पर क्वीन एलिजाबेथ के जो पद है वो समाप्त कर दिया गया है और जो यहाँ की एक नई प्रेसिडेंट या प्रथम प्रेसिडेंट सांड्रा मैसोन ये बनी है, ऑफिशियली रिमूव कर दिया गया है एलिजाबेथ को। अब क्या था, क्या पहले यहाँ पर राज चल रहा था, तो इसको देख लेते हैं कि हाल ही में जो महारानी एलिजाबेथ द्वितीय हैं उनको, उनका जो प्रमुख पद है उनको हटा दिया गया है। अब हटाने के बाद ये 400 साल से एक तरीके का, अ, 400 साल बाद यानी जो अंग्रेजों का या जो ब्रिटिशर्स का इनके ऊपर अधिकार रहा है वो एक तरीके से अब खत्म हो गया है। अब कैरेबियन द्वीप के पास है, 55 साल हो गए इस देश को आजाद हुए या फिर औपनिवेशिक कंट्री इसको बाहर आए हुए। अ, अब ये औपनिवेशिक से हाफ ही बाहर आया था। औपनिवेशिक का मतलब भी मैं आपको समझाने वाला हूं। अभी क्या है, राष्ट्रमंडल, आपने, अ, बुक्स के अंदर राष्ट्रमंडल देश के बारे में आपने सम पढ़ा भी होगा। देखिए राष्ट्रमंडल के बारे में मतलब कि चौ-, 54 देश हैं, अ, राष्ट्रमंडल के बारे देशों में। अब यहाँ पर राष्ट्रमंडल देशों में ही 16 जो कंट्री हैं वो, अ, कॉन्स-, मतलब कि कॉमनवेल्थ रियलम कहलाती हैं। अभी आ रहा हूं उसके बाद बारे में। 1966 में ये देश आजाद हुआ था। 1966 में जब ये देश आजाद हुआ था तो यहाँ पर एक छोटी सी हिस्ट्री मैं आप लोगों को बताऊं तो ब्रिटिशर्स यहाँ पर आए थे गन्ने की खेती करने। यहाँ पर आप देखेंगे एक छोटा सा आइलैंड है, बिल्कुल छोटा सा, यहाँ पर आपको इस मैप में तो दिखेगा भी नहीं, इवन ये जूम किया हुआ है और इसको और ज्यादा जूम किया हुआ है यहाँ पर। तो यहाँ पर ये एक बिल्कुल छोटा सा देश है। यहाँ पर जो ब्रिटिशर्स यानी जो अंग्रेज आए थे वो गन्ने की खेती करने या शुगर या कॉटन इसकी खेती करने के लिए आए थे। ऑब्वियसली अब वो तो खुद करेंगे नहीं, उनको गुलाम चाहिए थे। तो यहाँ पर इन लोगों को गुलाम बनाकर यहाँ काम करवाया गया था। लगभग 6 लाख गुलाम थे। तो 1966 में ये जो देश था वो आजाद हुआ था। लेकिन जब ये आजाद हुआ था तो इस देश ने, जो Barbados जो देश है, इसने क्या किया, अपना प्रधानमंत्री तो चुना लेकिन राष्ट्रपति नहीं चुना।
अब राष्ट्रपति, जैसे कि हमारे देश में भारत का एक एग्जाम्पल मैं आप लोगों को दूं तो भारत में क्या होता है कि जो राष्ट्रपति है उसको चुना जाता है, उसको चुनकर ही हम वहां पर बिठाते हैं। तो एक republic कंट्री वो होती है जिसमें जो सर्वोच्च व्यक्ति होता है उसको चुना गया हो, यानी राष्ट्रपति का चुनाव होता है और वो जनता के द्वारा ही किया जाता है। हाँ, वो अलग बात है कि उसको हम इनडायरेक्टली चुनते हैं, मतलब उनको हम इनडायरेक्टली चुनते हैं। जैसे कि हमने चुना जो एमएलए है, एमपी है, और एमपी एमएलए ने जो है वो हमारे बिहाफ पर राष्ट्रपति को चुना, इनडायरेक्ट चुना, तो इसको कहते हैं इनडायरेक्ट इलेक्शन। यहां पर एक छोटी सी चीज मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि क्या होता है ये गणराज्य का मतलब क्या होता है। तो उससे पहले छोटी मोटी टर्म्स हैं वो आपको सीखनी पड़ेंगी। डेमोक्रेसी यानी प्रजा का शासन। अब प्रजा के शासन में जो भी चीज करनी होती है तो प्रजा वोट करती है, एक तो ये जो चीज होती है। एक होती है डिक्टेटरशिप यानी तानाशाह। तानाशाह में कौन होता है? ये प्रमुख होता है भाई। अब यहां पर कोई भी प्रजा की चलती नहीं है, इसी की चल रही होती है, यही कहेगा कि ये करना है वो करना है, अपने कानून अपने हिसाब से लगाएगा, डिक्टेटरशिप ये चलती है। नॉर्थ कोरिया में डिक्टेटरशिप है। अब republic, republic मैंने जैसे बताया कि republic में जो ये जो जनता है, ये जो जनता है वो अपने मतों के अकॉर्डिंग, मतलब कि एक चाहेगा कि नहीं हमारे ऊपर एक लीडर आए, और वो लीडर कौन आए, ये जनता चुनकर ही उस लीडर को भेजेगी, तो ये होता है republic. आप पूछोगे भारत कैसा देश है? भारत डेमोक्रेसी भी है और republic भी है। हमारे यहां पर जैसे कि मैंने कहा जो राष्ट्रपति का जो पद है वो इनडायरेक्टली चुना जाता है एमपी, एमपी और एमएलए के द्वारा। एक होता है एरिस्टोक्रेसी। इसमें क्या होता है, इसमें जिसके पास भैया पैसा है देश चला लो, यानी जिसके पैसा दिख, पैसा देकर एक तरीके के सबसे बड़ा पद या फिर कहीं वही राजा बन गया पैसा देकर, तो ये हो गया। आज की डेट में कहीं नहीं है, लेकिन एक तरीके की मिक्स इकोनॉमी हो गई है, मतलब कि पैसे का दबदबा रह गया है, ऐसा नहीं है कि नहीं रही, नहीं रही है, पैसा चलता है लेकिन वो दिखता नहीं है। क्लियर। फिर आता है मोनार्की। मोनार्की मतलब राजा का, राजा का शासन, मतलब एक राजा होता है, अब इसी की बेटा जो है वो राजा बनेगा, फिर ऐसे जो चीजें हैं वो चल रही हैं, यहाँ पर कोई भी संविधान नहीं होता, तो इसे कहते हैं राजा का शासन। और एक और जो चीज है आपको यूके के बारे में बता देता हूँ। यूके में राजा का शासन चलता है, लेकिन यूके में क्या है, जो जनता है, इन जनता ने अपने लिए एक प्रधानमंत्री चुन रखा है, प्रधानमंत्री, ओके, प्रधानमंत्री जब चुन रखा है तो इन्होंने एक अपना संविधान भी बना रखा है। तो संविधान, ये दोनों मिलकर, ये दोनों मिलकर देश को चलाते हैं, तो इसको कहते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्किज्म, यानी संवैधानिक राजशाही। मतलब अकेले राजे के, राजा की नहीं, यहाँ पर जो एक व्यक्ति जो जनता के द्वारा चुना गया है उसकी बातें यानी उनकी भी सुनी जाएगी यहाँ पर, तो इसको कहते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्किज्म। तो कहाँ कहाँ चलता है कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्किज्म? तो छोटी सी एक इंफॉर्मेशन मैं आप लोगों को देना चाहूंगा यहाँ पे। एक, एक यूएस है, एक यूके है और एक ऑस्ट्रेलिया। यहां पर कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्किज्म चलता है, लेकिन इसको मैं आपको समझाना चाहूंगा एक बढ़िया से तरीके से। क्या है, यूके में जो राजा है वो कौन है? एलिजाबेथ टू है।
ओके, और जो यहाँ पर प्रधानमंत्री कौन है, तो यहाँ पर जो प्रधानमंत्री है वो कौन है? बोरिसन। अरे क्या हो गया, बोरिसन है। तो यहाँ पर जो प्रधानमंत्री हो गए वो बोरिसन हो गए। लेकिन ऑस्ट्रेलिया में, ऑस्ट्रेलिया में राजा कौन है? ऑस्ट्रेलिया में राजा जो है वो एलिजाबेथ टू ही है, एलिजाबेथ टू ही है। जो क्वीन एलिजाबेथ है वो यहाँ पर राजा ही है। अब वो अलग बात आप कहेंगे रानी है, एक तरीके की राजशाही की बात कर रहा हूं मैं, राजशाही, अ, क्वीन एलिजाबेथ टू की है। और यहाँ पर जो प्रधानमंत्री है वो कौन है? जो यहाँ पर प्रधानमंत्री है वो है Scott Morrison, Scott Morrison. Okay, अब फर्क क्या है इसको समझना। जो यहाँ का जो राजा है यूके में, जो ये जो एलिजाबेथ है वो यहाँ की मतलब नागरिक है, यहाँ का रहने वाले हैं यहाँ पर, तो ये इन्हीं का तो देश है, इन्हीं का घर है ये। लेकिन यहाँ पर क्या है, ये जो एलिजाबेथ यहाँ पर है, यहाँ एक तरीके का राजा का कब्जा समझो इसको। इस चीज को कहते हैं, इस चीज को ही कहा जाता है कॉमनवेल्थ रियलम। कॉमनवेल्थ रियलम, कॉमनवेल्थ का, कॉमनवेल्थ रियलम का मतलब हुआ कि यहाँ पर जो सर्वोच्च पद जो है वो ये कहेंगे कि हमारा जो राजा तो हम आपको ही मान लेते हैं, लेकिन एक प्रधानमंत्री में हम चुन लेते हैं। कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म, कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग हम काम कर लेंगे, लेकिन जो आप ये हैं एक अपना, अपना हाथ भी हमारे सर पर रख लीजिए कि हम ही आपको सर्वोच्च मानेंगे, आप ही हमारे सर्वोच्च दाता होंगे। तो ये होता है कॉन्स्टिट्यूशनल रियलम। अब उस कॉन्स्टिट्यूशनल रियलम में से पहले होते थे 16 देश उस कॉन्स्टिट्यूशनल रियलम में। उन कॉन्स्टिट्यूशनल मतलब कि जो रियलम है इसके अंदर Australia, Canada, New Zealand, Barbados ये हुआ करते थे। और इसी 16 देशों में से एक जो देश है बारबाडोस, बारबाडोस ये देश बाहर आ गया है। अब इन्होंने क्या किया, इनका तो अपना प्रधानमंत्री है ही है ही बारबाडोस वालों, इन्होंने अपना एलिजाबेथ जी मतलब कि जो क्वीन एलिजाबेथ द्वितीय है इनको हटाकर अपना राष्ट्रपति ही बना लिया। कहा कि भैया हम ही संभाल लेंगे, हमारा सर्वोच्च हमारा ही राष्ट्रपति होगा। और जो इनके राष्ट्रपति जो बने हैं, कहां पर है, ओके यहाँ पर पहले ही पेज पे नहीं था क्या, हाँ, जो यहाँ पर जो राष्ट्रपति है, या मैं नाम कहाँ रह गया, मैंने यहाँ पर ये रहा, ये जो राष्ट्रपति हैं ये बनी है, जो फर्स्ट जो राष्ट्रपति जो बनी है सैंड्रा मैसोन बनी है, और जो मोटली करके इनका जो नाम है, जो यहाँ की प्रधानमंत्री बनी है, ये मैंने इनके नाम भी लेकर आया था यहाँ पर, कहाँ गया, हाँ ये रहा, सैंड्रा मेसेन, सैंड्रा मेसेन जो है वो यहाँ की वर्तमान राष्ट्रपति हैं, और मिया ओमार मोटली जो यहाँ की वर्तमान प्रधानमंत्री हैं। तो ये चीज़ें हुई हैं यहाँ पे, क्लियर। अब आपको समझ में आया होगा कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्किज्म क्या होता है और यूके में कैसा कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्किज्म चलता है और ऑस्ट्रेलिया में कैसा चलता है। और उन पंद्रह, उन सोलह देशों में से अब बारबाडोस जो है वो अलग हो गया है। एक तो ये चीज होगी यहाँ पर, जो पहले 16 देश हुआ करते थे लेकिन अब एक हट गया है, अब वो, अ, कौन सा है देश है, वो बारबाडोस है। और बारबाडोस ने अब क्या किया है, संवैधानिक राजशाही जो है उसमें से राजशाही हटाकर अपने ही देश का जो राष्ट्रपति है उनको बना लिया है। और इसी चीज को कहा जाता है republic. अब जहां पर कॉमनवेल्थ रियलम है वहां पर क्वीन, क्वीन एलिजाबेथ के द्वारा क्या होता है कि जो ये जो चौदह पंद्रह तो देश बच गए, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, न्यूजीलैंड और भी बाकी सारी छोटी छोटी कंट्रीज हैं, मैं उनका नाम नहीं ले रहा हूँ, कि जो मेन कंट्रीज हैं जो बड़ी बड़ी जिसको आप जानते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है कि जो क्वीन एलिजाबेथ है, इन्होंने क्या कर रखा है, इन देशों ने अपने अपना जो है सबसे बड़ा जो पद है वो क्वीन एलिजाबेथ द्वितीय को दे रखा है। अब जाकर क्वीन एलिजाबेथ द्वितीय तो वहां पर बैठेंगी नहीं, तो उन्होंने क्या कर रखा है, वो इन्हीं देश में से जो जैसे कि ऑस्ट्रेलिया हो गया या कनाडा हो गया या न्यूजीलैंड हो गया, तो इन्हीं देश में से एक अधिकारी को चुनती है और वहां पर उस उस पद पर बिठा देती हैं और उनके बिहाफ पे वो काम कर रहे होते हैं। तो उसी चीज को कहा जाता है गवर्नर। हमारे जो देश में जो जैसे चलता था ना गवर्नर जनरल, तो वो वही चीज है, वो क्वीन एलिजाबेथ द्वितीय के रेफरेंस से वो चीज उनको बिठाया गया है और वो उनके ही बिहाफ पे वहां पर काम कर रहा है। क्या हमारे देश में पहले क्या कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्किज्म चलता था क्या, जब हमारा देश गुलाम था? नहीं। देखो हमारे देश में क्या था पहले, तो पहले कोई हमारे देश में प्रधानमंत्री चुना हुआ नहीं था वहां पर। जब इसमें क्या है, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्किज्म में यहाँ पर एक तो राजा हो गया और एक जनता द्वारा चुना गया कोई व्यक्ति हो गया, तो ये दोनों काम कर रहे हैं। लेकिन हमारे यहाँ जब देश गुलाम था तो वहां पर सिर्फ और सिर्फ जो क्वीन जो वहां की जो राजा हुआ करता था, जो राजशाही हुआ करता था, उनके द्वारा एक नियुक्त व्यक्ति आया करता था, अंग्रेज हुआ करता था, जिसको गवर्नर जनरल कहा जाता था। वही सब कुछ होता था और वही काम कर रहा होता था, उसी का प्रशासन चलता था। तो हम वहां पर कोई कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्किज्म नहीं था, वो एक उपनिवेश था, हम उपनिवेश थे वहां पर, गुलाम थे एक तरीके के, तो उस चीज का हो गया। तो ये है यूके। अब अगर किसी देश को कॉन्स्टिट्यूशनल रियलम से निकलना है, जो पंद्रह जो देश हैं, तो उनको जो क्वीन एलिजाबेथ द्वितीय है उनका वहां पर पद खत्म करना होगा और अपना राष्ट्रपति वहां पर बिठा देना होगा। तो ये हो गया यहाँ पर जो यूके है, जिसके अंदर चार बड़े किंगडम है, England, Scotland, Wales, North Ireland हो गए। अब बाईस जो देश हैं, आपको एक चीज बता देता हूं कि यहाँ पर मैं एक इमेज लेकर आया था, वो इमेज कहाँ गई भैया, अरे डिलीट तो नहीं होगी ना, हाँ ये रही। देखिए क्या था कि कहा जाता है कि जब जहां से सूरज उदय होता है और जहां पर सूर्य अस्त होता है वहां तक इन अंग्रेजों का शासन रहा है। बहुत कम ऐसे देश रहे हैं, बहुत कम देश क्या है उनमें से जो ये बाईस देश ऐसे हैं जिन पर क्या है अंग्रेजों का शासन नहीं रहा है। तो एक ये चीज ध्यान रख लेना। और क्या है, एक क्वेश्चन बड़ा ही दिमाग में बार बार आता है कि भारत ने आज़ाद होकर नई चीज़ क्या बनाई, नई प्रणाली क्या बनाई, क्योंकि का क्योंकि जब अंग्रेज़ थे तो उन्होंने ही हमें चुनावी प्रक्रिया दे दी थी, लोगों को समझा दिया था कि चुनाव कैसे होते हैं, रेलवे हो गया या पुलिस हो गया या सेना होगी, तो वही बना के चले गए थे। तो एक जो चीज़ हमारे देश में जब उठती है कि ये व्यवस्थाएँ कैसे हो रही हैं, देखिए भारत जब आज़ाद हो रहा था ना, तो आज़ाद होते समय जब क्या होता है कि अंग्रेज जब छोड़ के जा रहे थे तो भारतीय लोगों को ही वहाँ पर बैठाया जाना था कि भी अब भारत के द्वारा, भारत के लोगों के द्वारा ही भारत को चलाया जाएगा। चूंकि हमारे देश में जो व्यवस्थाएं चली आ रही थी, देखिए एक क्वेश्चन बड़ा ही आम आता है कि भारत ने प्रेसिडेंशियल व्यवस्था ना अपनाकर ये संसदीय व्यवस्था क्यों अपनाई, एक तो क्वेश्चन ये उठता है। देखिए इसका रीजन ये है कि भारत काफी समय से देखो औपनिवेशिक काल में तो जीता रहा। अब वहां पर क्या हुआ कि औपनिवेशिक काल में जीता रहा तो अंग्रेजों ने ना सिखा दिया था कि कैसे वोट हो रहा है, कैसे इलेक्शन हो रहे हैं, कैसे ये सिस्टम चल रहा है। तो जो वहां पर जो हमारे जो लोग थे उनको आसानी से ये प्रक्रिया समझ में आने लग गई थी। अब वहां जो अनपढ़ व्यक्ति भी था वो इस प्रणाली को अच्छे से समझ सकता था। अब नई व्यवस्था लानी जो प्रेसिडेंशियल सीधा अगर आप राष्ट्रपति राष्ट्रपति का जैसे यूके में चल, यूएसए में होता है, अगर वो एक प्रक्रिया हम यहाँ पर लेकर आए तो वो नई प्रणाली समझाने में प्रॉब्लम आती। तो एक तो वो चीज चल रही थी। तो चीज मैं एक वापस आते मुद्दे पर, जैसे मैंने कहा कि जब अंग्रेज जब जा रहे थे, देश को छोड़कर जा रहे थे, इवन जहां पर जिन जिन देशों के ऊपर अंग्रेजों ने शासन किया था और अब वो वहां पर उनको आजाद करके वापस अपने देश में जा रहे थे, तो यहाँ पर जाते समय देखिए जब अंग्रेजों का शासन रहा, जब अंग्रेजों का शासन रहा तो अंग्रेजों को शासन करने के लिए कुछ चीजें चलानी पड़ी थी या फिर कुछ व्यवस्थाएं करनी पड़ी थी, जैसे कोई कलेक्टर हो गया, मतलब कि रेवेन्यू जनरेट करने वाला, रेवेन्यू को कलेक्ट करने वाला, या फिर सेना होगी या फिर और भी चीज़ें होगी। वहाँ पर इन चीज़ों को सही रूप से चलाने के लिए अंग्रेजों ने कुछ व्यवस्थाएं बना रखी थी। तो इनको ना टिप्स एंड ट्रिक्स पता थी कि किसी देश को चलाया कैसे जा रहा है। तो एक तो ये चीज़ थी। जब ये देश को छोड़ के जा रहे थे तो जिन देशों में से ये निकल रहे थे तो वहां के जो देश के प्रतिनिधि जो थे उन्होंने सलाह मशवरा किया कि अगर ये यहाँ से जा रहे हैं तो हमें तो कुछ ना कुछ तो सपोर्ट चाहिए ना कि देश को चलाते कैसे हैं, वो टिप्स एंड ट्रिक्स तो चाहिए। अभी कल को आप एक क्या है कि आपने कोई ग्रुप बनाया, मान लीजिए आपने कोई ग्रुप, कोई भी एक्स नाम से कोई ग्रुप बना लिया और इस ग्रुप को कैसे बढ़ाना है, कुछ भी मान लीजिए सोशल मीडिया के ऊपर आपने कोई ग्रुप बना लिया, इस ग्रुप को कैसे बढ़ाना है आपको टिप्स एंड ट्रिक्स पता है, कौन से टैग डालने हैं, कौन सी चीजें करनी है, सब आपको पता है। और एक दिन क्या होता है कि आप इस ग्रुप को छोड़कर जा रहे हो किसी को देकर कि भैया तू संभाल ले ये ले ग्रुप, मैं तो चला, लेकिन इस बंदे को तो समझाना, अब ये कहेगा कि भाई साहब आप जा रहे हो कम से कम सर पे हाथ तो रख लो, इस ग्रुप को कैसे बढ़ाना है ये टिप्स एंड ट्रिक्स तो मुझे बताते रहना ताकि ये सबसे सब सही चलने लग जाए, तब आप आसानी से जा, मतलब कि तब यहाँ पर आप आराम से, तब मत बताना, पहले तो चीजें मुझे बता दो ना कि कैसे चीजें चल रही हैं। तो ऐसे इन देशों ने बैठकर एक मीटिंग की, जितने भी जो देश थे इन्होंने बैठकर एक मीटिंग की और कहा कि देखिए भैया आपको हमारा सपोर्ट करना होगा, ब्रिटिशर्स को बोला, ब्रिटिशर्स को बोला कि आपको हमारा सपोर्ट करना होगा, कि बताना होगा कि भाई ये देश चलाए कैसे जाते हैं, तो ताकि हम भी हमारा देश सही ढंग से चला लें। अब ये जो सपोर्ट करना जो था, इस चीज को ही कहा जाता है राष्ट्रमंडल देश। जो ये देश निकल कर आए ना राष्ट्रमंडल, इन्हीं को मतलब कि जो देश आए कि भाई हमें आपका सपोर्ट चाहिए, देश को हमें चलाना है, आप बताइए कि कैसे कैसे चलाते हैं, तो ये इन्हीं देशों को कहा गया था राष्ट्रमंडल देश। और इस राष्ट्रमंडल देश में है चौवन देश, क्लियर, जो 54 देश है इसके अंदर। अब इन चौवन देश में से ही, इन चौवन देश के अंदर में से ही 16 देश ऐसे हैं जहां पर राष्ट्रमंडल, जो मैंने कहा ना कॉमनवेल्थ रियलम है, देखिए ये तो है कॉमनवेल्थ कंट्रीज, और इन चौवन में से कॉमनवेल्थ रियलम जहां पर republic ना होकर जहां का प्रधानमंत्री तो उसी देश का है, लेकिन जो एक सर्वोच्च पद है वो यहां पर ब्रिटेन को दे रखा है। तो यहां पर तो ये हो गया रियलम, लेकिन जो यहाँ बाकी जो देश बच गए वहां पर, बाकी देशों में से भी आते हैं कुछ देश, उसके बारे में भी बात करने वाले हैं। तो ये एक तो ये चीज होगी कॉमनवेल्थ रियलम क्या होता है। अभी एक हैरानी वाली बात, हैरानी के एक बढ़िया सी बात बताता हूँ कि दो अफ्रीकी देश ऐसे थे जो ब्रिटिश, जहां पर कभी ब्रिटिशर्स का शासन रहा ही नहीं, और ब्रिटिशर्स का शासन ना रहने के बाद उनको ये वाली व्यवस्था इतनी पसंद आई कि उन्होंने कहा कि भैया हम इन चौवन देश में शामिल होना चाहते हैं। अभी 2009 में ताजा ताजा जो देश शामिल हुआ है उसका नाम है रवांडा। मोजाम्बिक और रवांडा, मोजाम्बिक तो पहले हो गया था लेकिन रवांडा अभी शामिल हुआ है। इन देश पे कभी भी इनका शासन नहीं रहा ब्रिटिशर्स का। अब ब्रिटिशर्स का शासन नहीं रहा तो यहाँ पर क्या हुआ, इन्होंने कहा कि हमें आपकी व्यवस्था बड़ी पसंद है, हम यहाँ पर इन राष्ट्रमंडल देशों में शामिल होना चाहते हैं कि आप बताइए कि हमें देश कैसे चलाना है, हम चला लेंगे हमारे। तो एक तो ये चीज़ थी, तो ये चीज़ ध्यान रखनी, क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि कौन से ऐसे दो देश हैं जहां पर ब्रिटिशर्स का कभी शासन नहीं रहा फिर भी वो कॉमनवेल्थ कंट्री में शामिल हुए। क्लियर। अब आपको इसके बाद फर्दर बताते हैं कि सोलह देश हो गए जहां पर कॉमनवेल्थ रियलम चलते हैं। अब पांच देश ऐसे हैं जहां पर इनका, पांच देश ऐसे हैं जहां पर इनका खुद का राजा है। राजा यहां पर ब्रिटेन का ना होकर इनका खुद का ही, इन पांच देशों का खुद का ही राजा है, और जहां पर एक तरीके से प्रधानमंत्री भी है। कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्किज्म इन पांच देशों में भी चलता है। कौन कौन से हो गए? Lesotho, Swaziland, Brunei, Malaysia, Tonga Republic. तो ये पांच देश ऐसे हो गए जहां पर आप कह सकते हैं कि इनके खुद का ही राजा और इनका खुद का ही प्रधानमंत्री हो गया। कॉन्स्टिट्यूशनल republic, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्किज्म चलता है। और जो बाकी जो बच गए आ, कितने हो गए ये पाँच, सोलह नहीं, सोलह में से पंद्रह ही रह गए हैं अब तो एक तो देश निकल गए, जो पाँच और पंद्रह बीस हो गए, और बाकी जो बच गए थर्टी बीस यानी थर्टी फोर जो कंट्रीज हैं। अब ये थर्टी फोर जो कंट्रीज हैं वो है republic.
ये हैं republic कंट्रीज। Republic कंट्रीज में यहाँ पर प्रधानमंत्री भी है और इनका यहाँ पर राष्ट्रपति भी है, और राष्ट्रपति जो है वो इन्हीं के देश के द्वारा चुना गया है। तो ये चीजें समझ में आ गई कॉमनवेल्थ रियलम क्या होता है, कॉमनवेल्थ कंट्रीज क्या होती हैं, ये चीज मैंने आप लोगों को बता दिया है। क्लियर। तो अब इनमें से ही मैं एक फिर फिर से बता देता हूँ, इन 16 जो प्रधानमंत्री के जहाँ पर कॉमनवेल्थ रियलम जो कंट्रीज हैं उनमें से एक देश जो Barbados है वो अलग हो गया है। क्लियर। इसकी आप लोकेशन दे सकते हैं कि कहाँ पर है, दक्षिण पूर्व यानी साउथ ईस्ट कैरिबियन सागर में एक छोटा सा द्वीप है ये। पड़ोसी देशों में बात करें तो उत्तर में लूसिया है, पश्चिम में सेंट विसेंट और ग्रेनेडाइंस है, और साउथ के अंदर त्रिनाद, त्रिनिदाद और टोबैको शामिल है। और यहाँ पर ईस्ट की बात करें तो ईस्ट में तो भैया पानी ही पानी है। राजधानी आप देख लीजिए ब्रिज टाउन है। और स्वतंत्रता मैंने जैसे कहा 1966 के अंदर मिली थी, लेकिन पार्शली स्वतंत्रता मिली थी। इन्होंने अपना प्रधानमंत्री तो चुना था लेकिन राष्ट्रपति नहीं चुना था। लेकिन आज इन्होंने इनका खुद का प्रधानमंत्री भी और खुद का राष्ट्रपति भी है। तो ये चीज़ें हो गई। यहाँ पर कैरिबियन का हिस्सा रहे हैं ये, कैरिबियन समुदाय का ध्यान रखना, वो कब बना था 1973 के अंदर जो इसका गठन हुआ था। क्लियर। ये चीज़ मैंने आप लोगों को बता दी है। 1625 में एक ब्रिटिश का उपनिवेश था, 400 से अधिक सालों तक यहाँ पर शासन रहा है। काफ़ी ज़्यादा 6 लाख, मैंने कहा ना 6 लाख गुलाम थे यहाँ पर, उनसे ही गन्ने की खेती करवाई जाती थी। और ये जो कंट्रीज है मैंने कहा कि भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर शासन किया है ब्रिटिशर्स ने। क्लियर। तो कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्किज्म और republic में मैंने आप लोगों को बता दिया है। और अब भारत और Barbados के संबंध के बारे में बात करें तो काफ़ी बढ़िया संबंध रहे हैं हमारे इनके साथ, और इन्होंने Barbados ने हमारा समर्थन भी किया है यूएन के अंदर, एक यूएन सिक्योरिटी के अंदर, चाहे वो परमानेंट सीट को लेकर हमारे दावे के लिए खड़े रहना या फिर टेम्पररी या नॉन परमानेंट सीट के लिए हमारे लिए वोट करना, तो इन्होंने वो चीज़ें की भी हैं। क्लियर हुआ। यहाँ पर हमने काफ़ी सारी चीज़ें की हैं, वायुसेना समझौता किया है कि भाई हमारे यहाँ पर सीधी आपके देश में और हमारे देश के बीच में यानी Barbados और भारत के बीच में भी एक जो वायु वायु सेवा जो है वो शुरू की जाएगी, वो चार्टर प्लेन हो चाहे कुछ भी हो, तो वहाँ पर वो चीज़ों को शुरू किया गया है। ये मैंने जैसे आप लोगों को बताया यूनाइटेड नेशंस के अंदर सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर जो उम्मीदवारी के लिए जो था 2011-12 में अस्थायी सीट के लिए उम्मीदवारी के पक्ष में इन्होंने मतदान दिया था और स्थायी सीट के लिए हमारा ही इन्होंने समर्थन किया था। और एक्सपोर्ट और एक्सपोर्ट इंपोर्ट में आप देख सकते हैं कि हमारे ही देश का ज़्यादा फायदेमंद यहाँ पर होता रहा है। तो काफ़ी एक अच्छी चीज़ें हैं, हमारे अच्छे व्यवहार रहे हैं इनके साथ। खेलों में भी काफ़ी चीज़ें हैं, हमारे इंडियन प्रीमियर लीग के अंदर इनके बारबेडियन के जो खिलाड़ी हैं वो खेलते हुए पाए जाते हैं। और यहाँ पर भारत में जो यहाँ पर बार Barbados है, यहाँ पर लगभग 2500 लोग जो है यहाँ पर निवास करते हैं। एक तो ये चीज़ होगी। अब यहाँ पर जो प्रधानमंत्री मैंने आप लोगों को बता दिया, और एक जो चीज़ आप लोगों को जान लेनी चाहिए कि नेशनल हीरो के रूप में यहाँ पर रिहाना को चुना गया है। जैसे कि भारत के नेशनल हीरो में जैसे आ जाते हैं महात्मा गांधी या फिर कहूँ चंद्रशेखर आज़ाद, भगत सिंह, जैसे यहाँ पर इनकी बात होती है तो भारत का नाम ऑटोमेटिकली आ जाता है। तो अब यहाँ पर जब भी बात होगी रिहाना की तो बारबेडियन, क्योंकि ये बारबेरियन, बा, Barbados बार बार ये इतना नाम फिसल रहे हैं, तो Barbados की ही ये निवासी हैं। तो अब काफ़ी ज़्यादा फेमस हैं, सिंगर हैं, बहुत ज़्यादा अमीर हैं, कॉस्मेटिक की विज्ञापन करती हुई भी पाई जाती है। तो यहाँ पर जब भी इनका नाम लिया जाएगा तो एक तरीके से Barbados का ही नाम ले लिया जाएगा, मतलब इनका नाम आ जाएगा कि ये इस देश से निवास करती हैं। तो यहाँ पर राष्ट्रमंडल देशों के बारे में यहाँ पर मैंने चीज़ें लिखी हुई हैं कि कब क्या था। 1949 के अंदर ये बनाई गई थी और यहाँ पर लिखा हुआ है 2009 के अंदर रवांडा इस देश में शामिल हुआ, मतलब यहाँ पर राष्ट्रमंडल में शामिल हुआ था कि कैसे क्या करते हैं। चौवन देश हैं इसके अंदर, चौवन के अंदर 16 जो देश थे वो कॉमनवेल्थ रियलम कहला रहे थे और उसी में से एक देश जो है वो निकल गया है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को एक पीडीएफ के थ्रू टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएंगी, जो जिसका लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। साथ ही साथ वहाँ पर फेसबुक का Facebook group, Facebook page, Telegram का सबका आपको लिंक मिल जाएगा, जहाँ पर आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को और शेयर करें वीडियो को भी और चैनल को। Thank you for watching this video.